हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और यहाँ पे हम बात करेंगे Lead Generation की और अप्रोचिंग टू द Customer, कैसे आप अपने Prospect तक पहुँच सकते हैं जो आपको वुड बी Customer होगा pharma franchise Marketing में, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियो में जो हमने बात की थी उससे हमें एक अंदाज़ा तो हो सकता है हो गया है कि जो हमारा टारगेटेड Prospect होगा वो कौन सा होगा। तो हम यहाँ पे अपने Prospect तक पहुँचने की कोशिश करेंगे, लीड जनरेट करने की कोशिश करेंगे, उनको अप्रोच करने की कोशिश करेंगे और जिससे कि हमारा जो Prospect है वो रिफाइन हो जाएगा। एक ब्रॉड टर्म की हमने वहाँ पे बात की थी, यहाँ पे हम उसको रिफाइन कर लेंगे क्योंकि हर doctor, हर retailer, हर distributor, हर sales professional हमारा Customer नहीं हो सकता, हमारा Prospect नहीं हो सकता। तो यहाँ पे हम उसको रिफाइन कर लेंगे और हमारा जो टाइम भी सेव हो जाएगा और हम पर्टिकुलरली उन्हीं पर्सनस पे कंसंट्रेट करेंगे जो हमारे वुड बी Customer हो सकते हैं, जो हमारे Prospect होंगे। Lead जनरेट करने के लिए दो ही बेसिकली तरीके होते हैं, या तो आप Prospect तक जाइए, रीच टू द Prospect, या फिर Advertisement और Promotion का सहारा लीजिए। दोनों के ही अपने एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो सकते हैं। हम दोनों ही तरीके से अपने प्रपोज Customer के पास पहुंच सकते हैं। रीच टू द Prospect में बेसिकली हम उनके डेस्टिनेशन तक जा सकते हैं, हम डिस्ट्रिक्ट वाइज जा सकते हैं। अगर हमारे पास डाटा है, जो जो पर्सन pharma franchise का काम करते हैं, जो जो distributor या जो sales professional franchise में ऑलरेडी इंक्लूड है, क्योंकि हमारे पास तो उन्हीं का डाटा हो सकता है और वही हमारी रिफाइंड सर्च होगी। बेसिकली अगर हम हर पर्सन का डाटा लेके चलेंगे, पता नहीं कितने सेल्स पर्सनस होते हैं एक डिस्ट्रिक्ट में, कितने distributor होते हैं, सबकी बजाय अगर हमारे पास डाटा है कि ये पर्सनस, ये distributors फ्रेंचाइजी में वर्क करते हैं, तो हम उनसे मिल सकते हैं, जाके उनको कोल्ड कॉल्स कर सकते हैं, प्रमोशनल मैसेजेस या ईमेल्स डाल सकते हैं, या सोशल मीडिया से हम उनका कॉन्टैक्ट डिटेल ले सकते हैं और फिर उनसे हम कांटेक्ट कर सकते हैं मैसेंजर वगैरह से या उन वे से जिनकी हमने अभी अभी बात की है। ये जो वर्क है ये फिर भी एक ब्रॉड टर्म पे, ब्रॉड ऑडियंस पे ही काम करता है, क्योंकि हो सकता है कि जिस फ्रेंचाइजी distributor के पास हम जा रहे हैं उसके पास नया उसको कोई और ऐड नहीं करना हो। ये बहुत सारे तरीके होते हैं, क्योंकि फिर भी हम फिर भी कोशिश करेंगे कि जहाँ से हमारे पास डाटा आएगा तो मे भी वो सारे sales professionals का हो, distributors का हो, केमिस्ट हो, वो इंटरेस्टेड है या नहीं है, फिर भी वो हमारी जो ऑडियंस रहती है इस वे से वो फिर भी ब्रॉड ही रहती है। ये एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है, फ्रस्ट्रेटिंग भी होता है, क्योंकि आपके पास जितना डाटा है उसमें हो सकता है कि आपने 200 पर्सन को, 100 पर्सन को डेली कॉल किया है और पॉसिबिलिटी है कि ज़्यादातर पर्सन या तो आपको इग्नोर करेंगे या फिर उनका आंसर नो ही कंडीशन होगी, वो आपके लिए अनएक्सपेक्ट एक्सेप्टेबल होगी। कोई नब्बे दिन का क्रेडिट आ रहा है, कोई साठ दिन का क्रेडिट आ रहा है, और ऐसे ऐसे रेट कहेंगे जो आपके पास जिनकी आपकी परचेज भी नहीं होती होगी, जो आपकी कॉस्टिंग भी नहीं होती होगी, तो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है और टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता है ये। इसमें थोड़ा सा अपने जो अब distributor है उनका जो ब्रॉड ऑडियंस ए टाइप है उनको रिफाइन करने के लिए आप बेसिकली उन्हीं पर्सन का डाटा कलेक्ट कर सकते हो जो अभी आपके साथ करंटली जो रिसेंटली pharma franchise distribution में इंटरेस्टेड है या नहीं है, और आप उनसे जाके मिल सकते हो। ये थोड़ा सा रीजनेबल रहता है, लेकिन जो इंटरेस्टेड होगा एट टाइम वो आपको उस वे से नहीं पता लगेगा। उसके लिए फिर भी आपको सेकंड वे ही अपनाना पड़ेगा जो यहाँ पे Advertisement and Promotion सेक्शन में हम यूज कर रहे हैं, क्योंकि हमें नहीं पता होता कि किसको ज़रूरत है किसको नहीं है। जो हमने रीच टू Prospect में बात की है उसमें बेसिकली क्या रहता है कि हम हमारे पास जो डाटा है हम उन्हें पर्सन को कॉल करते रहते हैं करते रहते हैं। हो सकता है किसी ना किसी को रिक्वायरमेंट हो, अगर हम सौ पर्सन को दो सौ पर्सन को कॉल करते हैं उनमें से एक या दो पर्सन को रिक्वायरमेंट हो और वो फाइनलाइज भी हो जाए, दो तीन पर्सन हो भी जाते हैं, तो उसमें थोड़ा सा पॉसिबिलिटी रहती है। लेकिन जब हम Advertisement और Promotion वे में सेकंड वे में बात करेंगे उसमें जनरली जो आपके पास मैक्सिमम क्वेरीज आती है, सारी आती है, जो मैक्सिमम क्वेरीज आती है वो रिसेंटली इंटरेस्टेड पर्सनस की ही आती है। दूसरे बिजनेस की तरह Advertisement और Promotion pharma franchisee distributors के लिए भी काम करती है, pharma franchise Marketing में भी बात कर काम करती है। लेकिन आपको वो मीडियम ढूंढना ज़्यादा ज़रूरी है जो आपके लिए ज़्यादा सूटेबल है। दो तरह से बेसिकली pharma franchise company Advertisement और प्रमोट करती है, एक तो डिजिटल वे में करती है और दूसरा ट्रेडिशनल वे से करती है। दोनों के बारे में ही डीपली थोड़ा डिस्कस करेंगे। अगर हम डिजिटल में मार्केटिंग की बात करते हैं तो उसमें एक से जो टूल्स रहते हैं वो सर्च इंजन Advertisement रहती है, वेबसाइट बिल्डिंग और search engine optimization, B to B, B to C portal advertisement, social media promotion और advertisement, content marketing, blogging, video, infographics, podcast वगैरह, email marketing, live seminars, influencer market, कुछ बेसिक बेसिक से कॉन्सेप्ट है डिजिटल मार्केटिंग के। सर्च इंजन Advertisement सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स है pharma franchisee lead generation का, स्पेशली गूगल, क्योंकि मार्केट से है सर्च इंजन मार्केट में वो काफ़ी बड़ा है। और वैसे भी अगर आप ट्रेडिशनल वे से भी Advertisement करते हैं तो भी एक बार पर्सन उसको गूगल पे सर्च करेगा ही करेगा। तो ज़्यादातर पर्सन गूगल पे सर्च करते हैं तो गूगल पे जो ऊपर ऐड आती है उनमें आपने देखा होगा कि अगर आप pharma franchise company की वर्ड भी डालेंगे तो भी आपको काफ़ी कंपनीज की ऐड मिल जाएगी। वो एक बहुत बड़ा सोर्स है सर्च इंजन से क्वेरी और लीड जनरेट करने का, इंटरेस्टेड पर्सन की जो pharma franchise में आपके Prospect हो सकते हैं या वुड बी Customer हो सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट तरह के कीवर्ड्स से गूगल पे सर्च किया जाता है pharma franchise को, जैसे pharma franchise company होगी, pcd pharma franchise, pcd pharma, pcd pharma franchise, इस तरह के बहुत सारे कीवर्ड्स होते हैं यूज करके आप एक अच्छा कैंपेन चला सकते हो गूगल पे Advertisement का। आप अपनी कंपनी को, अपनी फार्मा कंपनी को सर्च इंजन पे, गूगल पे या दूसरे जो सर्च इंजन हैं बिंग, याहू वगैरह, उन पे एक अच्छी नंबर्स ऑफ लीड आप जनरेट कर सकते हो अपनी वेबसाइट के थ्रू, अपनी वेबसाइट को प्रमोट करके या फ़ोन कॉल्स, अपना फ़ोन नंबर दे के। और जो मार्केटिंग रहेगा वो आपका रीजनेबल रहेगा, कोई ज़्यादा अमाउंट आपको उसके लिए पे नहीं करनी पड़ेगी। सर्च इंजन Advertisement एक अच्छा वे है लीड जनरेट करने का pharma franchise Marketing. ये तब तक जनरेट करता है जब तक आप पे करते हो Advertisement के लिए सर्च इंजन को। लेकिन अगर आप बिना पैसा खर्च किए लीड चाहते हैं तो उसका एक अच्छा वे ये भी हो सकता है कि आप एक वेबसाइट अच्छी डिज़ाइन कराइए और उसमें सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कराइए। एक्चुअली सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन एक वे होता है जिससे आप सर्च इंजन के जो फर्स्ट पेज पे अच्छा रैंक हासिल कर सकते हो। उससे क्या होगा कि ऐड के नीचे जो रैंकिंग आती है, जो ऑर्गेनिक रीच आती है, उसमें अगर आपकी कंपनी का नाम आएगा तो वहाँ पे भी क्लिक होने के चांसेस रहते हैं और वहाँ से भी लोग आपकी वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ से आपको वो क्वेरी भेजते रहेंगे। तो वो काफ़ी ईजी रहता है, काफ़ी सस्ता रहता है, लेकिन लॉन्ग टर्म होता है, इतनी जल्दी एस सी ओ रिजल्ट शो नहीं करता। आप उसको अगर खुद करेंगे तो वो आपके लिए फ्री रहेगा, अगर आप किसी एजेंसी को हायर करेंगे तो वो आपको कॉस्ट करेगा। तो उस वे को भी आप एक अच्छा Lead Generation के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। अपनी कंपनी को बी टू बी या बी टू सी जितने पोर्टल होते हैं उन पर एडवर्टाइज करना या उनकी प्रीमियम मेंबरशिप लेके भी आप काफ़ी लीड जनरेट कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे business to business portals होते हैं, उनकी गूगल पे या दूसरे सर्च इंजन रैंकिंग होती है और टाइम टू टाइम कुछ कीवर्ड्स के लिए ऐड भी चलाते रहते हैं। तो उनके बाद जो क्वेरी आती रहती है वो उसको अपने जो उनके पेड मेंबरशिप होती है, प्रीमियम मेंबर्स होते हैं, उनको सेंड करते रहते हैं। तो ये भी लीड जनरेट करने का एक काफ़ी अच्छा मीडियम है। ये लीड जनरेट करने का एक अच्छा मीडियम है, लेकिन क्या होता है कि बी टू बी पोर्टल्स के साथ प्रॉब्लम क्या आती है ज़्यादातर, वो एक ही क्वेरीज को बहुत सारे अपने क्लाइंट्स को सेंड कर देते हैं, दस को, बीस को, तीस को, चालीस को, तो उससे स्पैमिंग बढ़ जाती है। जिस क्लाइंट ने, जिस Prospect ने अपनी क्वेरी डाली है उस पर बहुत सारी कंपनीज के कॉल जाते हैं, तो उससे क्या होगा कि थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड भी हो जाता है वो पर्सन और आपको ज़्यादा एफर्ट करना पड़ता है क्योंकि एक साथ उसको बीस कंपनी, तीस कंपनियों के ऑफर मिलते हैं। तो जो वे हमने पहले स्टार्टिंग में जो हमने डिस्कस किया था कि अपना जो आप सर्च इंजन Advertisement अपनी वेबसाइट की चला सकते हो या सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हो जिसकी साइट के थ्रू ही आपको क्वेरी आए, तो वो कंपैरेटिवली ज़्यादा बेनिफिट होता है, क्योंकि एक तो आधा काम आपका हो चुका होता है, जो पर्सन आपकी वेबसाइट पे आ चुका है वो आपकी प्रोडक्ट रेंज, आपकी कंपनी प्रोफाइल वो ऑलरेडी देख चुका है, अब आपको ज़्यादा अपने बारे में बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरा यह होगा कि अब वो सब कुछ देख के आ चुका है, तो अगर आप उसको अच्छे रेट्स देते हैं और अपनी सर्विसेज आपकी अच्छी लगती है दूसरी कंपनीज के कंपेयर में, क्योंकि एक पर्सन अगर आपकी वेबसाइट के थ्रू भी आ रहा है तो भी वो दो तीन कंपनीज को क्वेरी सेंड करके आ ही रहा है, उसका कन्वर्ट होना ज़्यादा ईजी हो जाता है क्योंकि उसने दूसरी कंपनीज की बजाय आपकी वेबसाइट पे आके आपको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट किया है, तो चांसेस वहाँ पे बढ़ जाते हैं। जबकि अगर कोई क्वेरी आपको बी टू बी पोर्टल से आ रही है तो पहले आपको ये बताना पड़ता है कि आपकी कंपनी कौन सी है, आप किस कंपनी से बोल रहे हो, क्या प्रोडक्ट रेंज है, क्या नहीं है, क्योंकि वो आपके लिए स्ट्रेंज ही रहेगा, क्योंकि वो आपकी कंपनी को देख के नहीं आया, वो आपकी कंपनी को नहीं जानता, आपकी प्रोडक्ट प्रोफाइल को नहीं जानता। वहाँ पे आपको उनको कन्विंस करने के लिए, एक ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए अपनी कंपनी के बारे में आपको ज़्यादा टाइम लगेगा एज़ कंपेयर टू जब वो आपकी कंपनी की वेबसाइट से आपके पास आया है, क्योंकि उसका ट्रस्ट पहले ऑलरेडी बिल्ड हो चुका है आपके बारे में। तो हम आपको यही रिकमेंड करेंगे कि आप अपनी वेबसाइट्स पे ज़्यादा काम करिए, उसका करिए, प्रीमियम मेंबरशिप में जाते हैं क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए लॉन्ग टर्म में भी। लेकिन फिर भी बहुत सारे बी टू बी पोर्टल्स है जो आपको ओरिजिनल क्वेरीज डालते हैं, जो आप जितना पेड करते हैं उसकी वर्थ रखते हैं।
आप हमारे B to B portal pharma franchise help dot O R G पे भी जुड़ सकते हो, वहाँ पे एज ए सेलर आप रजिस्टर्ड कर सकते हो। हमारी सर्विसेज बिल्कुल फ्री हैं, हम कोई प्रीमियम मेंबरशिप का मतलब की है आपके पेज से वो केवल आपको ही जाएगी, कोई टाइम नहीं होगी। अगर आप फार्मा distributor है, फ्रेंचाइजी distributor है, आप भी फ्रेंचाइजी ले लेना चाहते हैं तो आप भी उस पर विजिट करके क्वेरी डालेंगे, क्योंकि स्पैमिंग हम नहीं करते, ना ही हम किसी से पैसे ले रहे हैं जिसके वजह से हम किसी को कोई क्वेरी सेल करेंगे। हमारा ऐसा कोई मोटिव भी नहीं है, फ्यूचर में हमारा ऐसा कोई मोटिव नहीं है। तो वहाँ पे आप रजिस्टर्ड करके दूसरे पोर्टल से ज़्यादा यूनिक पास, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई क्वेरी आपको आ रही है तो वो आपको ही आएगी, वो किसी सेकंड पर्सन को ना तो जाएगी ना ही वो सेल होगी। आपकी प्राइवेसी का हम पूरी तरह मेंटेन रखेंगे, पूरा तरह उसका ध्यान रखेंगे। सोशल मीडिया हमारी ज़िंदगी का एक पार्ट बन गया है। अब हर पर्सन वो किसी भी प्रोफेशन का है, वो किसी ना किसी सोशल मीडिया को यूज करता ही है, उसका प्लेटफॉर्म यूज करता ही है। तो आपके पास एक सोशल मीडिया स्ट्रेटजी होनी चाहिए अपनी कंपनी को प्रमोट करने। आप कुछ कॉमनली जो यूज होते हैं फेसबुक के थ्रू जा सकते हैं, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, यूट्यूब काफ़ी यूजफुल रहते हैं अवेयरनेस फैलाने के लिए, Lead जनरेट करने के लिए। कंटेंट मार्केटिंग एक इम्पोर्टेंट पार्ट होता है डिजिटल मार्केटिंग का। इसमें आप ब्लॉगिंग करते हो, मतलब कुछ भी राइट करते हो, वीडियो बनाते हो यूट्यूब पे वीडियो या दूसरे चैनल्स के लिए फिर इन्फोग्राफिक्स करते हो। आजकल पॉडकास्ट भी काफ़ी फेमस होने लग रहा है। तो आप अपनी टारगेट ऑडियंस को ध्यान में रख के अपनी कंटेंट मार्केटिंग स्ट्रेटजी को अपना सकते हो। अपने वेबसाइट पे एक ब्लॉग भी शुरू कर सकते हो, यूट्यूब का भी यूज कर सकते हो। बेसिकली कंटेंट मार्केटिंग का पर्पज़ अपने आप को प्रमोट करना नहीं होता, वे अपना जो व्यूअर है आपका या फिर आपका जो सामने वाला पर्सन है, रीडर है, कोई भी आपकी डिजिटल मार्केटिंग, आपकी कंटेंट मार्केटिंग तभी कामयाब होगी जब सामने वाले पर्सन को उससे कुछ वैल्यू मिलेगी। आप किसी को बताते रहो कि हम ये बेच रहे हैं, ये कर रहे हैं, उसको ज़्यादा ना मेरी मेरी सर्विसेज में इंटरेस्ट है ना आपकी सर्विसेज में इंटरेस्ट है, उसको इंटरेस्ट है केवल नॉलेज गेन करने में, जो चीज़ जो पर्पज़ वो सॉर्ट आउट करने आया है उसी को उसी में उसका इंटरेस्ट है। अगर आप इस बेसिस पे अपनी कंटेंट मार्केटिंग को रखेंगे नॉलेज प्रोवाइड करने के लिए, कुछ अवेयरनेस फैलाने के लिए, तो आपकी ब्रांडिंग और Advertisement तो साथ साथ होती ही, तो वो स्टार्ट करना है। कंटेंट मार्केटिंग आज के टाइम में ब्रांड बिल्डिंग का और ट्रस्ट क्रिएशन करने में बहुत ही यूजफुल रहती है। अगर आप पे लोग ट्रस्ट करते हैं तो आपके साथ बिजनेस करने में भी उनको इंटरेस्ट होगा, वो ईजिली आपके साथ जुड़ जाएंगे। Email marketing basically commercial message भेजने का, दूसरे की ईमेल आईडी पे एक ग्रुप ऑफ पीपल पे ईमेल भेजने की टेक्निक को हम ईमेल मार्केटिंग कहते हैं। ये बहुत ही पुरानी टेक्निक है मार्केटिंग की, एक टाइम पे ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हुआ करती थी।
फेसबुक भी ईमेल मार्केटिंग से ही काफ़ी कामयाब हुआ है आज भी, लेकिन उतना रिलेवेंट उतना यूजफुल नहीं है, लेकिन स्टिल बहुत वर्थ रखता है ईमेल मार्केटिंग भी। ईमेल मार्केटिंग का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप इसमें ब्रॉड टर्म अपनी ब्रॉड ऑडियंस को कैप्चर कर सकते हो। अगर आपके पास बहुत सारे डॉक्टर्स की, distributors की ईमेल आईडीज है या फिर आपके पास sales professionals की ईमेल आईडी है, तो एक टाइम में आप सबको मेल डाल सकते हो। इसमें कोई ज़्यादा वो नहीं है कि भी आपको कॉल करेंगे आप फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे। ईमेल मार्केटिंग आप यूजफुल करेंगे, जिस तरह हमने चैप्टर फोर में जाना था कि आइडेंटिफाई करो आप अपने Prospect को, आपके जो वुड भी करे तो आप उनको फॉलोअप कर सकते हो, या जिन पर्सनस को आपके जो Customer थे उनके साथ आपने डील की थी लेकिन वो अपने प्राइस लिस्ट भेजी थी या उनको मार्केटिंग की थी लेकिन वो आपके साथ जुड़ नहीं पाए, लेकिन उनको फिर आप ओकेजनली मेल भेजते रहो तो हो सकता है कि फ्यूचर में उनके पास कोई रिक्वायरमेंट हो तो वो आपके साथ जुड़ जाए। Influencer marketing very common technique है business में क्रिएट ब्रांड अवेयरनेस और Lead Generation करने के लिए, लेकिन फार्मास्यूटिकल सेक्टर में pharma specially pharma franchise marketing में इतनी ज़्यादा फेमस नहीं है। फिर भी अगर आप खुद का एक ऑडियंस नेटवर्क क्रिएट कर सको अपनी ब्लॉगिंग के द्वारा, वीडियो के द्वारा, अपने पॉडकास्ट के द्वारा, तो वो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा पीपल्स को इन्फ्लुएंस करने के लिए, अपने Advertisement, अपने Promotion करने के लिए। और हो सकते हो अगर आप छोटे मोटे जितने भी फार्मा ब्लॉगर्स है, यूट्यूबर्स है, उनके साथ जुड़ के भी आप इन्फ्लुएंस कर सकते हो और इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग का यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं ट्रेडिशनल मार्केटिंग वेज की। उनमें क्या क्या हो सकता है। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया में Advertisement हो सकती है, ड्रग रिलेटेड बुक्स में और न्यूज़पेपर में Advertisement हो सकती है, टेली मार्केटिंग हो सकती है, एसएमएस मार्केटिंग हो सकती है, इवेंट को स्पॉन्सर्ड करना, सेमिनारों को स्पॉन्सर्ड करना, ट्रेड फेयर और एग्जीबिशन में पार्ट, काउंसिंग में पार्ट करना, नेटवर्किंग और शेयरिंग कुछ ट्रेडिशनल मार्केटिंग के टाइप्स है। Pharma franchise marketing में ट्रेडिशनल टीवी या newspaper ad, electronic print media ad इतनी कॉमन नहीं है। फिर भी ब्रांड अवेयरनेस के लिए या फिर आप ओटीसी प्रोडक्ट की Advertisement के लिए ट्रेडिशनल इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया का यूज कर सकते हैं। आप न्यूज़पेपर्स में Advertisement करना pharma franchise companies के लिए बहुत ही फेमस कॉन्सेप्ट है। एक टाइम ऐसा था कि उन्हीं से आपकी Lead Generation आती थी, ब्रांड अवेयरनेस आती थी, जब डिजिटल मार्केटिंग इतना फेमस नहीं था, लेकिन आज भी ये बहुत फेमस है। लेकिन उसके साथ साथ आज जो न्यूज़पेपर है, बुक्स है, वो एक्सटेंट लेवल पे पहुंच गए। बहुत ज़्यादा नंबर्स ऑफ न्यूज़पेपर्स जो ड्रग से रिलेटेड है वो बहुत ज़्यादा है, तो सबका इफेक्टिव नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत सारे हाउसेज है जिनकी में Advertisement देना काफ़ी इफेक्टिव है Lead Generation करने के लिए, ब्रांड अवेयरनेस के लिए। टेली मार्केटिंग, कोल्ड कॉलिंग एक बहुत ही पुराना कॉन्सेप्ट है, लेकिन आज भी ये यूजफुल रहता है। लेकिन ये है कि इसमें स्पैमिंग होने के और टाइम वेस्टिंग के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। लेकिन अगर आप जो जेन्युइन क्वेरीज है, जेन्युइन prospects है, उनको कॉल करते हो, या आपके पास जो रिसेंटली जो कॉन्टैक्ट नंबर आपने आपके पास आए हैं किसी भी वे से, चाहे आपने online कैंपेन चलाया था वहाँ से आपने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है, कॉन्टैक्ट नंबर कलेक्ट किए, या दूसरे वे से आपने सेमिनार से, ट्रेड फेयर से, या जिस भी वे से आपने आपके पास जो कॉन्टैक्ट नंबर आए हैं उन पे आप कल टेली मार्केटिंग करते हैं तो वो काफ़ी यूजफुल रहता है। आप डिफरेंट डिफरेंट वे से कॉन्टैक्ट नंबर कलेक्ट कर सकते हो, एथिकल वेज भी हो सकते हैं, अनएथिकल वेज भी हो सकते हैं। अगर हम एसएमएस मार्केटिंग की बात करते हैं तो एसएमएस मार्केटिंग वो सेम पर्पज सॉर्ट आउट करता है ट्रेडिशनल मार्केटिंग में जो ईमेल मार्केटिंग करता है डिजिटल मार्केटिंग में। यहाँ पे आपके पास अगर, लेकिन यहाँ पे आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर होना बहुत ज़रूरी है। ईमेल मार्केटिंग में हमारे पास ईमेल आईडी होना ज़रूरी है और एसएमएस मार्केटिंग में हमारे पास कॉन्टैक्ट नंबर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फ़ोन आप बार बार किसी को करेंगे तो थोड़ा सा वो इरिटेट हो जाता है, लेकिन एसएमएस अगर आप उनको सेंड कर देंगे तो वो थोड़ा सा ज़्यादा जेन्युइन वे लगता है, क्योंकि वो जब भी उनके पास फ़ोन आएगा वो आपका मैसेज पढ़ेंगे, अगर उनको रिक्वायरमेंट होगी तो वो आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। आप फार्मास्यूटिकल सेक्टर से रिलेटेड एजुकेशनल इवेंट्स या सेमिनार को स्पॉन्सर कर सकते हो, जहाँ पे जो हेल्थ केयर सेक्टर से रिलेटेड पर्सन है जिनका आपको लगता है कि वो आपके Prospect हो सकते हैं या फ्रेंचाइजी हो सकते हैं, वो जाते हैं वहाँ पे उनकी अच्छी गैदरिंग है, तो उनको स्पॉन्सर करने से आपकी ब्रांड बिल्डिंग बनेगी और हो सकता है कि बाद में वो आपकी सेल में जनरेट हो। Trade show, trade fairs, exhibition, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है गैदरिंग करने के लिए, प्रोफेशनल नेटवर्क बनाने के लिए। वहाँ पे आप उनका बूथ लेके वहाँ पे अपने प्रोडक्ट को, अपनी सर्विसेज को advertise कर सकते हो, एक प्रोफाइल अवेयरनेस कर सकते हो। आपको वहाँ पे पता लगेगा कि मार्केट में रिसेंट कौन सा ट्रेंड चल रहा है, कौन सी अपॉर्चुनिटीज है। बहुत सारे ट्रेड फेयर्स और एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज किए जाते हैं डिफरेंट डिफरेंट हाउसेज के द्वारा। कुछ तो स्पेशली pharma franchise companies के लिए भी ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, तो आप उनको अटेंड करके, उनका पार्ट करके भी लीड जनरेट कर सकते हो। Business कॉन्फ्रेंसिंग भी इनडायरेक्ट वे से ही सही, लेकिन आपके लिए लीड जनरेट करने का काम कर सकती है। आप business कॉन्फ्रेंसिंग होती है, मीटिंग्स होती है प्रोफेशनल्स की, तो आप सीख सकते हो वहाँ पे। एक तो आपकी नेटवर्किंग बनेगी वहाँ पे, दूसरा आप सीख सकते हो नए नए टेक्निक सीख सकते हो business जनरेट करने के लिए। तो वो एक बहुत बड़ा स्कोप पैदा कर देती है। आपको पता लग जाता है कि दूसरे बंदे कैसे काम कर रहे हैं, कैसे टेक्निक्स यूज कर रहे हैं, तो वो भी आपके लिए लीड जनरेट हो सकता है कि आपके कॉन्टैक्ट से, distributors के कॉन्टैक्ट से आपको नई लीड्स मिलती है। उसके अलावा अगर आपकी अपनी खुद की इंडस्ट्री में अच्छी नेटवर्किंग है, शेयरिंग है, तो उससे भी बहुत ज़्यादा लीड मिल जाती है, क्योंकि जो pcd pharma franchise business होता है वो मोनोपोली बेसिस पे होता है। हो सकता है कि अगर आपके किसी नेटवर्क में किसी के पास क्वेरी आती है और उसका ऑलरेडी वहाँ पे कोई distributor हो या काम चल रहा है, तो हो सकता है वो आपके साथ उसको शेयर करे या आपसे उसका कॉन्टैक्ट करा दे। तो नेटवर्किंग भी बहुत यूजफुल होती है pharma franchise marketing में। अगर आपकी आपकी इंडस्ट्री में, आपकी बिल्डिंग में एक अच्छा आपकी नेटवर्किंग है और आप भी उनके साथ जेनुअनली अपनी क्वेरीज को शेयर करते हैं, उनको business देने में उनकी मदद भी आपकी business डेवलपमेंट में आपकी मदद करेंगे टाइम आने। इसके अलावा और भी बहुत सारे टूल हो सकते हैं, अलग अलग कंपनियां अलग अलग तरीके से अपनाती हैं। हो सकता है कि इससे अलग कोई कंपनी दूसरे तरीके अपना रही है, तो आपको थोड़ा इंटरेस्टेड होना चाहिए कि दूसरी कंपनीज कैसे काम कर रही है, उनको देखना चाहिए, तो उनको अपना के आप और भी तरीके अपना के अपनी कंपनी के लिए लीड जनरेट कर सकते हैं। उम्मीद करेंगे ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.